Very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं जनरल नॉलेज की क्लास नंबर 52 में। आशा करते हैं कि सभी लोग के पास नोटिफिकेशन चला गया होगा, अगर नहीं गया है तो प्लीज़ एक दूसरे को शेयर कर लें। और देखिए आज का जो क्लास है ये क्लास नंबर 52 है। इसको अटेंड करने से पहले आपको एक जानकारी दे दूं कि जनरल नॉलेज की क्लास का रोज आपको रेगुलर शाम को साढ़े आठ बजे की क्लास में लेकर आते हैं हम लोग जीके का ये क्यूज, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिनका भी एनटीपीसी का यहाँ पे एग्जाम है वो बिल्कुल प्रिपेयर रहें। और ये क्यूज, जी हाँ, जनरल नॉलेज एटलीस्ट जीके तो इतना पढ़ना होगा कि आपको यहाँ से वेटेज बहुत ज़्यादा रहता है जीके और जीएस का, तो ये स्कोरिंग सब्जेक्ट भी है और यहाँ से नंबर भी उठा सकते हैं। पर आज के इस क्यूज में आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ मिलेगी देखने को, वो है करंट अफेयर। जी हाँ, करंट अफेयर 2017-18 का पढ़ के जाना होगा। एटलीस्ट डेढ़ साल या दो साल का कंप्लीट कर लो, उससे ज़्यादा करंट अफेयर नहीं पूछा जाएगा। इसलिए बोल रहा हूं कि लगातार करंट अफेयर भी पढ़ें जीके के साथ, जीएस के साथ। ओके, चलिए दोस्तों हम लेकर चलते हैं अब इस क्यूज के सबसे पहले क्वेश्चन पे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबा के, और साथ ही साथ ये क्लास की टाइमिंग नोट कर लीजिए। और इन सभी क्लास का जो पीडीएफ है हम आपको वीडियो के साथ शेयर करते हैं, इसका लिंक टेलीग्राम पे। तो SUCCESS KEY98 के Telegram Channel को भी ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और हर वो वीडियो का पीडीएफ, जी हाँ, हर वो वीडियो का पीडीएफ जो है हम आपको शेयर करते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो कि SUCCESS KEY98 dot in है। अब देखते हैं पहला प्रश्न क्या कहता है। चलिए, हर क्वेश्चन के लिए आपको तीन सेकंड मिलेंगे, यहाँ पे आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में करते रहिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना है? चलिए, क्लासिकल डांसर है इनमें से जो कि सबसे प्रसिद्ध है, भारत की है वो। ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिएगा। पलघट मणि अय्यर, मधुमती, सोनल मानसिंह या सिद्धेश्वरी देवी। तो निम्नलिखित में से जो सबसे प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना है वो है दोस्तों सोनल मानसिंह। नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर टू, देखिए कलाकृति संस्कृति से भी क्वेश्चन आते हैं आपके लिए, तो आज के क्यूज में आपको ये कुछ नया चीज देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। तमिलनाडु में जल्लीकट्टू किस तौर किस त्योहार का हिस्सा है? जल्लीकट्टू जो है वो किस त्योहार का हिस्सा है, आपको नीचे कमेंट करना है। तीन सेकेंड का टाइम है आपके पास। चलिए, ओनम, पोंगल, नतुंजली या हम्पी। तो आंसर यहां पे आपको करना है दोस्तों, it's a B, पंग पोंगल। नोट कर लीजिएगा, जल्लीकट्टी जो है ये जल्लीकट्टू जो है ये किसका त्योहार का हिस्सा है, तो पोंगल का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से कौन विशिष्ट चित्रकार है? चलिए, डिस्टिंग्विश्ड पेंटर जिसे कहते हैं, ये इनमें से कौन है? उदय शंकर, सोनल मानसिंह, अमृत शेरगिल या यामिनी कृष्णमूर्ति।
चलिए आंसर मैं आशा करता हूं कि आप लोग यहाँ पे दे चुके हैं, तीन सेकंड का आपका टाइम भी जा चुका है और आंसर है it's a C Amrita Shergill. Note कर लीजिएगा, आंसर है it's a C Amrita Shergill. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए जो लोग नए जुड़ रहे हैं वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो आपके लिए बहुत मेहनत से बनाई जाती है तो एटलीस्ट एक लाइक जरूर करके जाइएगा और लास्ट में कमेंट जरूर बताना है करके कि आपने इन चालीस में से कितने उत्तर सही किए हैं। अब ये देखिए, ये आपका करंट का क्वेश्चन है, दो हज़ार सत्रह से रिलेटेड है। भारतीय राज्य ने, किस भारतीय राज्य ने आठ से दस मार्च तक दो हज़ार सत्रह में तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का मेजबानी किया था? वो कौन सा राज्य है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या दिल्ली? दो हज़ार सत्रह का करंट अफेयर ये पूछा गया है आपके एग्जाम में अभी आरआरबी जेई में, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे नोट कीजिएगा दोस्तों, it's a D Delhi. अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, कला संगीत के क्षेत्र में दो हज़ार सत्रह का पद्म भूषण पुरस्कार किस किसे दिया गया था? दोस्तों आपको देखिए ये क्वेश्चन भी सत्रह से है और ये क्वेश्चन भी आया हुआ आपके एग्जाम में। आपको बता दें बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करके पूछते हैं कि सर कितने दिन का करंट अफेयर पढ़ा जाए, तो मैं आपको बोलूंगा दो हज़ार सत्रह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक के अभी दो साल के लगातार करंट अफेयर पढ़ जाओ, इससे ऊपर क्वेश्चन आएगा ही नहीं यार, पूछता ही नहीं है वो तो फिर जीके में पूछेगा आपसे, और वो भी दो जीके पढ़ना है आपको। एक तो आपका पढ़ना है एशियंट हिस्ट्री और आपका एक जो है प्राचीन इतिहास, या कि प्राचीन इतिहास और एक आधुनिक इतिहास, यही दो इतिहास सबसे ज़्यादा पढ़ना है जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं। ओके, आंसर कीजिएगा इसका दोस्तों, it's a C. Note कर लीजिएगा विश्व मोहन भट्ट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स को मैच करना है यहाँ पे आपको, जल्दी से फटाफट मैच कीजिए और आंसर कीजिए। गौरी शंकर जो है ये आर्टिस्ट हैं और यहाँ पे इनकी कला बताना है। तो गौरी शंकर देवीलाल जो है वो उनका जो आर्ट है वो क्या है, और हरिप्रसाद चौरसिया का क्या है आर्ट, या फिर एम एफ हुसैन का क्या है और जाकिर हुसैन का क्या है। चलिए देखिए एम एफ हुसैन का आप लोगों ने नाम सुना होगा, ये पेंटिंग के लिए जाने जाते थे, आप लोगों को सबको पता है। ये यहाँ पे आपका एक मैच कर गया। जाकिर हुसैन वाह ताज करके एक ऐड आता था इनका, ठीक है, तो तबला वादक है ये, ये भी आपको पता हो गया। अब बचा कौन सा, तो आपके पास बचा दो कलाकार में दो बचे, गौरी शंकर देवीलाल और हरिप्रसाद चौरसिया। अब जल्दी से आपको आंसर आंसर बनाए। देखिए फ्लूट कौन बजाते थे, आंसर कीजिए। बांसुरी वादक, ये आप लोग बचपन में अगर दूरदर्शन देखते होगे तो देखे होगे तो यहाँ पे आप आंसर जरूर कर दोगे, ठीक है। चलिए इसका आंसर मैं बता ही देता हूँ, टाइम ऑफ हो गया। यहाँ पे सी है आंसर, यानी कि ए का सी ए का सी होगा दोस्तों, यहाँ पे कथक से हैं गौरी शंकर और हरि प्रसाद चौरसिया जो है आपके फ्लूट से थे, ये आपको मैं बताना चाह रहा था, ठीक है। आंसर आपका सी होगा, यहाँ पे मिला लीजिएगा। ओके, दूसरा का ए है, दूसरा का ए है, ठीक है, तीसरा का बी है, ठीक है, और चौथे का डी है। ये आपका मैचिंग हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन, नाटक स्वेट, चलिए ये आंसर कीजिएगा। ये पुलित्जर पुरस्कार जो है ड्रामा के लिए, स्वेट श्वेत ड्रामा के लिए दिया गया था 2017 में, किसको दिया गया था? चलिए आंसर कीजिए फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स में। अगला यहाँ पे आंसर है दोस्तों it's a Lynn Nottage, note कर लीजिएगा किसके लिए, तो स्वीट ड्रामा के लिए इनको अवार्ड दिया गया था पुलित्जर पुरस्कार। अगला question, question number eight, who is being awarded as the Asian Award 2016 as the Chivas Social Entrepreneurship Entrepreneur of the Year? Chivas सामाजिक व्यवसाय के लिए एशियाई पुरस्कार 2016 से सम्मानित किसको किया गया था दोस्तों? तो विक्रम पटेल को किया गया था, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आपके। अगला क्वेश्चन देखते हैं एट नाइन नंबर, यहां भी मैचिंग करना है, फेस्टिवल है और किस स्टेट से ये बिलोंग करता है। तीन ही फेस्टिवल दिया गया है, गणगौर, गणेश चतुर्दशी और दुर्गा पूजा। चलिए दुर्गा पूजा आपको बता दें कि देखिए बंगाल से रिलेटेड है, गणेश चतुर्दशी जो है आपका महाराष्ट्र से और गन्नौर जो है आपका राजस्थान से। तो यहाँ पे आंसर होगा दोस्तों ए, यानी कि फर्स्ट का जो होगा आपका बी, सेकंड का सी और थर्ड का ए। ओके, मैच हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से किसे पाकशाला संबंधित क्षेत्र में 2017 के पद्मश्री से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, पाकशाला संबंधी क्षेत्र से। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, पद्मश्री से सम्मानित किया गया है इनको। आंसर नोट कर लीजिएगा दोस्तों, जल्दी से आंसर कीजिए, आप लोग भी कमेंट करते रहिए फटाफट, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होना चाहिए क्योंकि आज का क्वेश्चन क्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग भी है, थोड़ा सा मजा आएगा आप लोगों को नए नए क्वेश्चन देखकर। यहाँ पे आंसर है दोस्तों इट्स ए संजीव कपूर को मिला था। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुअर और सुअर के जो शिशु होते हैं यानी कुछ बच्चे होते हैं के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया था? तो ये किस राज्य सरकार ने ऐसा किया था दोस्तों? आंसर कमेंट कीजिएगा। चलिए तीन सेकंड का टाइम देते हैं आपको हम यहाँ पे नीचे कमेंट बॉक्स में करने के लिए, फटाफट आंसर करिए। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर सी आ रहा आप लोगों का, मिजोरम आंसर सही है। आंसर देखिए अब ट्वेल्थ का कीजिए, किस राज्य सरकार ने तीन सौ पचासी करोड़ रुपए के स्मार्ट ग्राम अभियान के लिए स्वीकृति प्रदान कर दी है? तो स्मार्ट विलेज भी बन रहा है, तीन करोड़ का लागत यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले वो कौन सा राज्य है? तो आंसर कीजिएगा पंजाब को। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से कौन 200 ओडीआई खेलने वाली पहली महिला बनी है? 200 ओडीआई यानी कि वनडे इंटरनेशनल, जी हाँ, मैच जो है क्रिकेट का खेलने वाली ये पहली महिला खिलाड़ी बनी है। आंसर कीजिएगा दोस्तों, इट्स बी मिताली राज, जो कि भारत की कैप्टन भी रह चुकी हैं। क्वेश्चन नंबर 14, हाल ही में कौन ऑस्ट्रेलियाई महिला पीजीए टूर, देखिए पीजीए टूर को यहाँ पे एलपीजीए भी कह सकते हैं आप, को पाने वाली पहली भारतीय गोल्फर बन गई हैं, उनका नाम बताइए। वानी कपूर, भावना नंदन, आस्था मदाना या दीक्षा डागर। फटाफट आंसर कीजिएगा दोस्तों, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत करंट से क्वेश्चन लेकर आया हूं आज, ताकि आप लोगों को यहां से जीके में अगर कोई भी चीजें ना छूट सके। आंसर है दोस्तों इट्स ए वानी कपूर। और ये लगातार आपको 2017, 18 और 19 से रिलेटेड आपको करंट अफेयर भी आपको यानी कि जो करंट के जीके होंगे वो भी आपको मैं लाके देता रहूंगा इसी बीच बीच में, ताकि आपकी प्रैक्टिसेस जो है ना वो बनी रहे और एक भी क्वेश्चन वहाँ पे बस देखें और टिक करके चले आएँ, है ना। बस आपको क्या करना है, यहाँ से करंट अफेयर ये पूरा जीके का सिनारियो पढ़ना है और एक बार पीडीएफ पढ़ लेना है खुद से, बस कंप्लीट है समझो तो, है ना। पंद्रहवां का आंसर कीजिएगा, भारत का बाईसवां एम्स, एम्स जो हॉस्पिटल होता है पता है आपको, जहाँ पे बड़ा संस्थान है ये मेडिकल इंस्टीट्यूट देखा जाए तो भारत का सबसे प्रतिष्ठित है ये संस्था। और एम्स किस राज्य में होगा, बाईसवां एम्स किस राज्य में होगा ये बताना है आपको। उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब या बिहार। तो आंसर कीजिएगा इट्स अ बी हरियाणा में। जी हाँ दोस्तों, बाईसवां एम्स खोला जा रहा है कहाँ पे, तो हरियाणा में। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर कीजिएगा, हाल ही में भारत और भूटान संबंधों में 50 वर्षों को चिन्हित करने के लिए 8वीं शताब्दी के संत पर सम्मेलन किस शहर में सम्मेलन आयोजित किया जाता है, किया गया है इस बार? हाल ही में भारत और भूटान के संबंधों के 50 वर्षों को चिन्हित करने के लिए 8वीं शताब्दी के संत पर सम्मेलन किस शहर में सम्मेलन आयोजित किया गया है? तो आंसर कीजिएगा बी दिल्ली में। जी हाँ, अगला क्वेश्चन आंसर है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17 का कीजिएगा कि प्रधानमंत्री किसान के तहत प्रति वर्ष सीधे किसानों के बैंक खाते में कितने रुपए ट्रांसफर किए जाएंगे? तो प्रधानमंत्री किसान योजना के तहत, देखिए यहाँ पे ये बहुत करंट का क्वेश्चन है, अगर ये आप लोगों ने नहीं बता पाए तो समझिए कि कोई मतलब नहीं है करंट अफेयर पढ़ने का, क्योंकि अभी इसको बजट में भी बताया गया है और इसके बारे में बोलकर तो प्रधानमंत्री जी मोदी जी ने इलेक्शन में अपना कैंपेन भी बहुत जगह किया है। तो पीएम किसान योजना के तहत छः हज़ार रुपये हर किसान के खाते में जाएगा, ये बिल्कुल आपका उत्तर सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, आंसर यहाँ पे दीजिएगा 18 का कि इनमें से किसने गणतंत्र दिवस के परेड की सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग ट्रॉफी प्राप्त की है?
निम्नलिखित में से किसने गणतंत्र दिवस की परेड की सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग ट्रॉफी प्राप्त की है दोस्तों? उनका नाम है गोरखा रेजिमेंट। जी हाँ, ये गोरखा रेजिमेंट एक बटालियन है जो कि गोरखास यहाँ पे सैनिक, जी हाँ, गोरखा के सैनिक जो होते हैं वो इसमें अभी जॉब्स में हैं, जिनको हम लोग कहते हैं गोरखा रेजिमेंट। एक पूरा ही बटालियन होता है, हर स्टेट का अपना अलग अलग होता है। जैसे कि नागालैंड का ये नागा रेजिमेंट है, पंजाब रेजिमेंट है, उसी तरह मद्रास रेजिमेंट है, तो ये गोरखा रेजिमेंट भी है। ठीक है, चलिए ये आपका उत्तरी पूर्वी के लिए है गोरखा रेजिमेंट। ओके ओके चलिए क्वेश्चन नंबर 19, भारत का दूसरा ट्यूलिप गार्डन निम्नलिखित राज्यों में से कहाँ होगा? भारत का दूसरा ट्यूलिप गार्डन जो कि बी है आंसर, उत्तराखंड में होगा इसका दूसरा ट्यूलिप। अब आपको मैं इसके बारे में बता चुका हूँ ट्यूलिप गार्डन के बारे में, तो आपको बताना है कि पहला जो है, फर्स्ट जो है वो ट्यूलिप गार्डन किस राज्य में स्थित है। ठीक है, और ये दूसरा बनाया जा रहा है उत्तराखंड में। काला घोड़ा काला कला महोत्सव, ठीक है, काला घोड़ा कला महोत्सव किस शहर में शुरू हुआ है? 20 का आंसर कीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे इट्स अ सी, मुंबई में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। <clears throat> चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा। आप लोग जितने सही उत्तर कर रहे हैं ना वो एक एक बार चेक करते रहेंगे, और जितने सही उत्तर करेंगे लास्ट में कमेंट जरूर करिएगा आप लोग। और देखिए जो भाई बंधु नए जुड़ रहे हैं चैनल पे वो प्लीज़ एक दूसरे को शेयर करें वीडियो, और एक दूसरे को वीडियो लाइक करें। ठीक है, अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस, इनका नाम सुना होगा इस पार्टी का, AIDMK, अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस को वर्ष, जी हाँ, यहाँ पे आपको बताना है दोस्तों कि ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस AITC, जी हाँ, ये ये एक पार्टी है जो कि स्थापना दिवस बताना है आपको इसका। माफ़ कीजिएगा मैंने AIDMK बोल दिया क्या, वो दूसरी पार्टी है। ये अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस का जो यहाँ पे स्थापना हुआ था सन 1998 में हुआ था, आपको पता होना चाहिए। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 22, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों। आंसर है यहाँ पे इट्स ए, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन। ठीक है, इसको यूपीए कहते हैं शॉर्ट में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? United Progressive Alliance. Okay, question number 23, निम्नलिखित में से किस देश ने वर्ष 2016 का सुल्तान अजलान शाह कप जीता है? 2016 का सुल्तान अजलान शाह कप जीता है, तो नोट कर लीजिएगा इट्स अ डी, ऑस्ट्रेलिया ने। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24, फटाफट आंसर करते रहिएगा, कुछ पॉलिटी के क्वेश्चन मिलेंगे अब आपको।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद 356 किसके बारे में है, ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। आंसर है यहाँ पे, जल्दी से कीजिएगा आप लोग नीचे 24 का आंसर कीजिए। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 356 किसके बारे में है दोस्तों? तो आंसर है इट्स बी, राज्य के राष्ट्रपति शासन लागू करने के ऊपर। अगला क्वेश्चन देखें हैं यहाँ पे, महाराष्ट्र की संसदीय सीटों की संख्या कितनी है? ये तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। मैंने आपको एक वीडियो भी दिया है जिसमें कि लोकसभा और उसकी सीटें कितनी है हर राज्य में ये भी बताया है, उस वीडियो को जरूर देखिएगा आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर है दोस्तों इट्स अ डी, नोट कर लीजिएगा 48। किस क्रिकेट खिलाड़ी ने टेस्ट मैच में एक पारी में 400 रन का स्कोर बनाया था? टेस्ट खिलाड़ी है वो, टेस्ट मैच में सबसे ज़्यादा रन मारने वाला वो खिलाड़ी का नाम बताइए। तो आंसर है दोस्तों इट्स, इसमें आंसर देखिएगा, इसमें आंसर है आपका इट्स सी ब्रायन लारा, ठीक है। और एक और खिलाड़ी है, उनका नाम आपको बताना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है 27, लोकसभा में विपक्ष के प्रथम नेता कौन थे? लोकसभा में प्रथम विपक्ष नेता, ठीक है, तो वो थे दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, ए के गोपालन। अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 28, पश्चिम बंगाल के संसदीय सीट राज्यसभा का बताना है इसमें, ठीक है, ध्यान रखिएगा। संसदीय सीट जो कि राज्यसभा में पश्चिम बंगाल में कितनी है, तो ये है दोस्तों 16। ओके, अगला क्वेश्चन देखें 29, बीसीसीआई की संरचना की ओर कार्यप्रणाली में कितने परिवर्तन करने की सिफारिश की थी? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कौन सा कमेटी गठन हुआ था इसके लिए? आंसर है इट्स अ लोधा कमेटी। जी हाँ, नोट कर लीजिएगा, it's a Lodha committee. Question number 30, ये भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कि सन 1925 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की दूसरी महिला अध्यक्ष बनी और जो कि अध्यक्ष पद पर आने वाली प्रथम भारतीय महिला थी, उनका नाम तो सब कोई जानता है यहाँ पे दोस्तों, आंसर बी होगा, आप लोग भी आंसर बी कीजिएगा, सरोजनी नायडू। गुजरात की संसदीय सीट लोकसभा में कितनी है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लोकसभा के सीटों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्जाम में। तो गुजरात की संसदीय सीट जो है उनमें लोकसभा की जो सीटें हैं वो है दोस्तों बी छब्बीस। ओके, अगला क्वेश्चन 32 का आंसर कीजिएगा, गीत सेठी किस खेल से साथ जुड़े हुए हैं? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ पे जुड़ रहे हैं, अगर आप क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं तो प्लीज़ क्वेश्चन का आंसर करके जाइएगा। गीता, गीत सेठी जो है वो संबंधित हैं बिलियर्ड से। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं 33, निम्नलिखित में से कौन सी संघीय सरकार की एक विशेषता है? संघीय सरकार की विशेषता है दोस्तों, यहाँ पे फेडरल गवर्नमेंट की एक विशेषता है, इट्स अ सी, संघ तथा राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण करना। ओके, <clears throat> चलिए चलिए तो फटाफट आंसर कीजिएगा दोस्तों यहाँ पे। अब 34 का, किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय आपातकाल लागू किया जा सकता है? 34 का आंसर कीजिएगा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में यहाँ पे कि किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति द्वारा वित्तीय आपातकाल लागू किया जा सकता है देश में। तो आंसर है इट्स अ सी 360। जी हाँ, आर्टिकल 360 के तहत। ये क्वेश्चन मैंने आपको पीछे भी कराया था। अगला क्वेश्चन है 35, विकलांग और बेरोजगारों को राहत भारत के संविधान के सातवीं अनुसूची में दी गई है और ये किसके साथ सूचीबद्ध है? केंद्र के साथ, राज्य के साथ, विश्व के साथ या समवर्ती सूची में? तो आंसर कीजिएगा दोस्तों, गरीबों की जो बेरोजगारों की जो राहत है वो समवर्ती सूची सातवीं में है और आपको बता दें कि ये है राज्य सूची में, ठीक है, राज्य सूची के साथ सूचीबद्ध किया गया इसको। 36 का आंसर कीजिएगा, संविधान के संशोधन करती है। जी हाँ, कौन करती है संविधान में संशोधन? तो आंसर कीजिएगा इट्स अ सी पार्लियामेंट। जी हाँ, संसद जो है वो संविधान में संशोधन करती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 37, इनमें से कौन सा न्यायपूर्ण है? न्यायपूर्ण जो है अधिकार वो है दोस्तों इट्स अ सी मौलिक अधिकार। नोट कर लीजिएगा, फंडामेंटल राइट्स जो है आपका न्यायपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित में से संशोधनों में से किसे भारत का लघु संविधान भी कहा जाता है? कौन से अमेंडमेंट को या संशोधन को लघु संविधान भी कहा जाता है दोस्तों? आंसर कीजिएगा इट्स अ बी बयालीसवें संशोधन को। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 39, इनमें से कौन सी प्रणाली है जो कि अधिशेष मूल्य से सिद्धांत पर आधारित है? आंसर कीजिएगा दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में इट्स अ बी पूंजीवाद यानी कि कैपिटलाइजेशन। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर 40, विधानमंडल का मुख्य कर्तव्य क्या है? तो विधानमंडल का मुख्य कर्तव्य है दोस्तों कानून को पारित करना या कानून को बनाना। ओके, चलिए तो आज के इस पूरे सिनारियो में जितने भी प्रश्न आपको दिए हैं उनमें से कितने आपने सही उत्तर किए हैं ये जरूर कमेंट करके बताइएगा। और जी हाँ, वीडियो का क्वेश्चन आंसर आपको सही लगता है तो एक लाइक करके जरूर जाइएगा और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि उन दोस्तों तक ये वीडियो जा सके, ये पीडीएफ जा सके जो कि दूर दराज के गांव में भी बैठ के अपनी तैयारी कर रहे हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ इतना रिक्वेस्ट है आपसे कि इस वीडियो को शेयर करें, भले लाइक करें ना करें पर शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में। चलिए दोस्तों, आज के इस सिनेरियो में आप हमारे साथ बने रहें, इसका तहे दिल से धन्यवाद। मिलते हैं आपसे कल अगले नए क्वेश्चन एंड आंसर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा आप भी और अपने परिवार का भी।